hello dosto, एक बार दोबारा से आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल विवेक राणा स्टॉक्स पर दिल से। अगर आप चैनल में नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ में बेल को दबाना ना भूलना ताकि आप हमारे सभी के सभी नोटिफिकेशन रिसीव कर पाओ सबसे पहले। तो दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से शेयर करूंगा vikas multicorp limited share की लेटेस्ट न्यूज़ और जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से कि लेटेस्ट चार्ट अपडेट क्या है स्टॉक का और what is the latest news, ठीक है, मार्केट में क्या लेटेस्ट न्यूज़ चल रही है और आपको particular Vikas Multicorp limited share में क्या करना चाहिए अगर आपने होल्ड करा हुआ है, राइट। तो दोस्तों बोल देना चाहता हूँ इस वीडियो को पूरा अंत तक देख के जाना, कुछ ना कुछ सीखने को मिलेगा और साथ में I know बहुत सारे रिटेल लोगों का पैसा इसमें ट्रैप हो रखा फंसा हुआ है। और दोस्तों मैं आपको बोल रहा हूँ भाई और दिल से बोल रहा हूँ कि भाई प्लीज़ जो स्टॉप लॉस मैंने आपको बता रखा दो रुपये अस्सी पैसे के आसपास और दो रुपये पचास पैसे के आसपास, उसको मेंटेन कर लेना, अदरवाइज़ आपको बहुत बड़ा लॉस इस vikas multicorp limited share में हो सकता है, ठीक है। तो भाई और छोटा सा एक अपडेट भी देना है। अपडेट दोस्तों इस प्रकार से है, अगर आप इस वीडियो को फेसबुक में शेयर करते हो और शेयर करने के बाद अगर हम आप हमें स्क्रीनशॉट शेयर करते हो we are stocks के हमारे चैनल है इंस्टाग्राम का, ठीक है, ये काम करते हो तो डेफिनेटली इस संडे को एक फ्री ऑफ कॉस्ट क्लास होने वाली है, ठीक है, जिसमें सिखाऊंगा कि आपको कैसे स्टॉक मार्केट में इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए। अगर आपको पार्टिसिपेट करना है तो डेफिनेटली उस क्लास को ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। शेयर करने के बाद आप डेफिनेटली हमें टैग कर देना we are stocks के हमारे इंस्टाग्राम चैनल पर या ट्विटर में भी कर सकते हो, ठीक है। तो बढ़ते हैं आज के हमारे वीडियो की तरफ। और हाँ, अगर आपने वीडियो अभी तक देख रहे हो तो भाई लाइक तो कर ही देना, क्योंकि आपके लिए ऐसे वीडियोस बनाता रहता हूँ। कमेंट करके बताओ कि आपको क्या लगता है vikas multicorp share के बारे में, ठीक है। तो दोस्तों आप देख सकते हो vikas multicorp limited का लिमिटेड शेयर का मैंने चार्ट खोल गया, N S C B S E दोनों में लिस्टेड कंपनी है। तो करंटली स्टॉक आज आपका थ्री परसेंट से भी ऊपर था, ठीक है, तीन रुपये के आसपास अभी ट्रेड कर रहा है। और दोस्तों बोल देना चाहता हूँ आज निफ्टी भी ऑलमोस्ट आपका एक परसेंट से ज़्यादा ऊपर था। और जैसे मैंने आपको कल ही बोला था कि निफ्टी आज ग्रीन की तरफ ही जाएगी, क्योंकि निफ्टी में एक अच्छा खासा प्राइस एक्शन बनना है प्लस की तरफ। दोस्तों निफ्टी में तो वही हुआ और स्टॉक्स में भी आज देखने को वही मिला। लेकिन दोस्तों बोल देना चाहता हूँ इस स्टॉक में आपको नज़र बनाए रखनी चाहिए, क्योंकि मुझे जो लगता है पर्सनली अगर बात करते हैं इसके पाँच साल के चार्ट की, तो स्टॉक बाईस रुपये से गिरकर आपका तीन रुपये तक दोबारा आया है। तो डेफिनेटली तीन रुपये के आसपास एक डबल बॉटम का फॉर्मेशन हो रहा है, आपको स्टॉक को डेफिनेटली रडार में रखना चाहिए। लेकिन दोस्तों अगर स्टॉक ने अपना जो लास्ट स्विंग है दो रुपये पचास पैसे के आसपास आप बोल सकते हो, अगर इसके नीचे इसने क्लोज कर दिया तो डेफिनेटली आपको स्टॉक काफ़ी बड़े टारगेट दिखा सकता है नीचे की तरफ के, नीचे की तरफ के मतलब एक रुपये के टारगेट। तो डेफिनेटली अगर आपको अपना कैपिटल जीरो नहीं करना है तो भाई प्लीज़ स्टॉप लॉस मेंटेन कर लेना दो रुपये अस्सी पैसे का। अभी आपको दिखाऊंगा लेटेस्ट चार्ट, ठीक है, जो होता है चार्ट ना कैंडल वाला, उसमें दिखाऊंगा क्या डबल बॉटम का फॉर्मेशन हो रहा है, ठीक है। और हाँ, डेफिनेटली स्टॉक को आप होल्ड करके चल सकते हो जब तक स्टॉक तीन रुपये के ऊपर ट्रेड कर रहा है, मतलब दो रुपये अस्सी पैसे के ऊपर ट्रेड कर रहा है, तब तक तो आप उसको होल्ड करके चल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन जब जैसे ही ये स्टॉक दो रुपये अस्सी पैसे के नीचे जाएगा ना, तो भाई चिंता का विषय हो सकता है। चेतावनी दे रहा हूँ, ब्रेकिंग न्यूज़ यही है, vikas multicorp share में भाई हल्के हो जाना, अदरवाइज़ बहुत बड़े लॉस हो सकता है। अब बात करते हैं कि आज का कामकाज N S C B S E में रोज़ाना लाखों आप बोल सकते हो परसेंटेज निकल के आता है, साठ परसेंट सत्तर परसेंट का डिलीवरी परसेंट निकल के आता है, जो रोज़ाना लोग लाखों क्वांटिटी घर लेके जा रहे हैं। दोस्तों मेरा मानना है सिर्फ इस स्टॉक में vikas multicorp में रिटेल का पार्टिसिपेशन हो रहा है। जी हाँ, रिटेल का पार्टिसिपेशन हो रहा है, बाकी किसी ऑपरेटर का और किसी एफ I I और डी I I की इन्वेस्टमेंट स्टॉक में नहीं हो रही है, मात्र रिटेल का पैसा इसमें इन्फ्यूज़ हो रहा है। अगर रिटेल का पैसा लग रहा है तो डेफिनेटली भाई वो एक चिंता का विषय हो सकता है कि रिटेल का पैसा लग रहा है तो मुझे नहीं लगता कि स्टॉक का कोई फ्यूचर हो सकता है, ठीक है। ये बुरा मानने वाली बात नहीं है, रियलिटी बता रहा हूँ। क्यों बता रहा हूँ? क्योंकि कंपनी के प्रॉफिट ठीक ठाक नहीं है लास्ट कुछ क्वार्टर से, और साथ में हाँ, कंपनी के प्रमोटर्स, जो प्रमोटर्स है मालिक, वो लगातार अपनी होल्डिंग बेच रहे हैं। थोड़ी बहुत एफआईआई की होल्डिंग बढ़ी है, इसका मतलब ये नहीं है कि भैया एफआईआई की थोड़ी बहुत होल्डिंग बढ़ी है तो भैया वो स्टॉक ए वन हो जाएगा, नहीं। स्टॉक मार्केट में कुछ ऐसे एफआईआई भी है जो बहुत बेकार काम करते हैं, ठीक है। जैसे आपको पता है ना, ट्रेडर दो प्रकार के होते हैं, एक अच्छा ट्रेडर एक बेकार ट्रेडर, और दो तरह के इन्वेस्टर होते हैं, एक अच्छा इन्वेस्टर और एक होता है नॉर्मल इन्वेस्टर, और एक होता है जो लॉस करता है हमेशा। तो बात को समझो, ठीक है भाई। तो ये एफआईआई का डेटा देख के इन्वेस्ट मत करना स्टॉक में, आप करंट मार्केट की सिचुएशन को समझते हुए इन्वेस्ट करना, ठीक है। तो अभी, अभी लेके चलता हूँ स्टॉक का आज के कामकाज। स्क्रीन में देख सकते हो तेरह अप्रैल दो हज़ार इक्कीस के आसपास का आपको डेटा देखने को मिल सकता है। 24 लाख के आसपास क्वांटिटी ट्रेड की गई थी आज, उसमें से 15 लाख क्वांटिटी लोग घर लेके गए। ऑलमोस्ट 61% की BSE में डिलीवरी निकल के आती है vikas multicorp share में, राइट। अगर बात करता हूँ NSE की, तो NSE के में आप देख सकते हो NSE में ऑलमोस्ट 35 लाख क्वांटिटी ट्रेड हुई थी, राइट। उसमें से ऑलमोस्ट सेवनटीन लाख क्वांटिटी लोग घर लेके गए, और जो क्वांटिटी परसेंटेज निकल के आता है इंटरडे का, वो निकल के आता है 49% के आसपास। तो डेफिनेटली दोस्तों एक बड़ी क्वांटिटी लोग लग, लगातार स्टॉक में घर लेके जा रहे हैं, और ये लगातार एक महीने से चलते हुए आ रहा है। अब लेके चलता हूँ स्टॉक के लेटेस्ट चार्ट भी, vikas multicorp क्या आपको करना चाहिए, क्या लेटेस्ट प्राइस एक्शन स्टॉक में बन रहा है। और अगर आप वीडियो अभी तक देख रहे हो तो भाई लाइक कर दो, लाइक करने में कंजूसी मत किया करो, क्योंकि आपके लिए ऐसे वीडियो बनाता रहता है तुम्हारा दोस्त विवेक राणा स्टॉक। साथ में टेलीग्राम, ट्विटर, इंस्टाग्राम फॉलो कर लो, सभी के लिंक्स आपको नीचे मिल जाएंगे, राइट। देख सकते हो मैंने vikas multicorp का NSE का चार्ट खोला हुआ है। तो उस वक्त आप ध्यान से देखोगे तो एक डबल बॉटम का फॉर्मेशन हुआ है। जैसे मैंने आपको बहुत पहले भी कहा था, ये स्टॉक का जो लो है दो रुपये अस्सी पैसे के आसपास, जब तक ये स्टॉक इस लो के नीचे नहीं जाता है आप स्टॉक को सेल मत करना। सेल मतलब अपनी होल्डिंग मत बेचना। लेकिन दोस्तों अगर आप ध्यान दोगे, आज स्टॉक ने सेम थोड़ा सा एक पैसे ऊपर हाई बनाया और वहाँ से सपोर्ट लेके ऊपर चले गया, तो इसको बोलते हैं डबल बॉटम का फॉर्मेशन। तो डेफिनेटली भाई जब तक ये स्टॉक इस प्राइस को ब्रीच नहीं करता नीचे की तरफ, आप स्टॉक को बेचना मत। तो डेफिनेटली भाई स्टॉक को आप रडार में रख सकते हो। जैसे ही स्टॉक अगर दो रुपये अस्सी पैसे के नीचे जाता है, दो रुपये पचास पैसे जाता है, आप प्लीज़ इससे एक बार हल्के हो जाना। डेफिनेटली आपको ये एक नीचे के टारगेट दिखा सकता है एक रुपये के, ठीक है दोस्तों। अगर आपको विश्वास नहीं होता तो देखो भाई बहुत महीनों से आपको अपडेट कर रहा हूँ vikas multicorp share के बारे में, साढ़े छः सात रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा हूँ, तब से आपको लगातार कह रहा हूँ कि स्टॉक को बाय नहीं करना। लेकिन दोस्तों स्टॉक में अभी एक छोटी सी अपॉर्चुनिटी मिल रही है, मात्र दस बीस पैसे का स्टॉप लॉस है, ठीक है। इस दस बीस पैसे के स्टॉप लॉस में क्या पता हमें एक रुपये और दो रुपये के आसपास का टारगेट मिल जाए, मतलब चार चार रुपये साढ़े चार रुपये के आसपास का टारगेट मिल जाए। लेकिन दोस्तों ध्यान रखना, आपको हमेशा ऊपर जाने से पहले, स्टॉक का प्राइस ऊपर जाने से पहले आपको नीचे का लॉस देखना है। तो भैया यहाँ पर हमारा लॉस बहुत मिनिमाइज मिनिमाइज है, लेकिन दोस्तों आप इस बात को ध्यान रख लेना, अगर स्टॉक का प्राइस जैसे दो रुपये अस्सी पैसे के नीचे जाता है तो आप इस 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 विषय में मत रहना, ये मत सोचना कि भैया ये बाउंस बैक कर जाएगा, मैं जैसे बाउंस बैक करेगा तब निकलूंगा। नहीं, जैसे स्टॉक दो रुपये अस्सी पैसे के नीचे जाए, क्लोज करे, ठीक है, क्लोज करने के बाद जिस उस कैंडल जिस दिन क्लोज करा है उसका लो ब्रेक हो, आप उसी दिन बिड डाल के मार्केट प्राइस में एग्जिट कर देना। क्योंकि दोस्तों यहाँ पर हमें पता है जब भी स्टॉक नीचे जाता है तो हम सोचते हैं ये थोड़ा ना बाउंस बैक करेगा, मैं बाद में भेज दूंगा। दोस्तों ये कहानी कभी नहीं आती है, फिर स्टॉक आपका सीधा लोअर सर्किट में जाके एक रुपये तक रुक सकता है। फिर आपको बाद में रिग्रेट फील होता है कि यार भाई मैं यार पहले ही निकल जाता तो आज मेरा फिफ्टी परसेंट का जो कैपिटल वो बच जाता। इसलिए मैं कह रहा हूँ, आपको बार बार कह रहा हूँ, एक हज़ार बार कह चुका हूँ, दो रुपये अस्सी पैसे के नीचे जाए स्टॉक एग्जिट मार लेना। अब बात करते हैं what is the latest news of Vikas Multicorp share. तो आपको दिखाया था उसकी वेबसाइट के अंदर क्या क्या आपको अपडेट देखने को मिल रहा है। दोस्तों आप देख सकते हो मैंने vikas multicorp limited share की मैंने वेबसाइट खोल रखी है। अगर मैं बात करता हूँ स्टॉक के शेयर होल्डिंग पैटर्न की, दोस्तों आप देख सकते हो अभी वेबसाइट के अंदर कोई भी अपडेट नहीं है, कोई भी लेटेस्ट न्यूज़ नहीं नज़र आ रही है। लेकिन दोस्तों आ, मेरा मानना है कि बहुत जल्द, आपको पता है दो हज़ार इक्कीस का क्यू वन क्वार्टर ख़त्म हो चुका है, ठीक है, तो डेफिनेटली इनको अपना क्यू वन क्वार्टर की शेयर होल्डिंग पैटर्न रिवील करना पड़ेगा। ये हर किसी को करना पड़ता है, बहुत जल्द ये अपडेट करने वाले हैं B S C N S C दोनों को। तो डेफिनेटली यहाँ पर आपको बहुत जल्द एक न्यूज़ फ्लैश होते हुए दिखेगी share holding pattern of Vikas Multicorp quarter ended of Q one twenty twenty one, जो डेफिनेटली अपडेट होगा। और दोस्तों यहाँ पर हमें देखने वाली लायक वाली बात यह है कि अगर अगर आपको पता है दिसंबर क्वार्टर में इनके प्रमोटर्स ने अपनी होल्डिंग बेची थी, बेची मतलब कम करी थी, लेकिन अगर दोबारा से क्यू वन क्वार्टर के आसपास इन्होंने अपनी होल्डिंग बेची होगी तो डेफिनेटली भैया वो चिंता का विषय हो सकता है हमारे रिटेल इन्वेस्टर के लिए। अगर उन्होंने बेची होगी तो डेफिनेटली आप ही भैया स्टॉक से एक बार एग्जिट हल्की हो जाना। अगर उन्होंने नहीं बेची होगी या उन्होंने आप बोल सकते हो कि बढ़ाई होगी तो डेफिनेटली आप स्टॉक को होल्ड कर सकते हो। अगर बात करते हैं इसके क्वार्टरली रिजल्ट्स, तो दोस्तों देख सकते हो मैं यहाँ क्लिक कर रहा हूँ आपके सामने, और अभी इसके क्वार्टरली रिजल्ट्स अनाउंस नहीं हुए हैं, ठीक है, क्यू वन क्वार्टर दो हज़ार इक्कीस के बहुत जल्द वो भी अनाउंस हो जाएंगे, तो वो भी न्यूज़ आपको यहाँ देखने को मिल सकती है। तो भाई डेफिनेटली अभी करंट सिचुएशन में vikas multicorp limited share की लेटेस्ट न्यूज़ कुछ भी नहीं है, मात्र दो लेटेस्ट न्यूज़ निकल के आती है जो बहुत जल्द मुझे लगता है ये अप्रैल के एंड तक वो रिवील हो जाएगी। एक तो इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न और साथ में इसके रिजल्ट्स। तो डेफिनेटली भाई जो भी न्यूज़ होगी, या तो आप क्या काम कर सकते हो, इसके वेबसाइट में आप विजिट कर सकते हो, या आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो, या हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कर लो। जो भी अपडेट होगा मैं आपको वहाँ पर अपडेट कर दूंगा, ठीक है भाई। तो आशा करता हूँ आपको समझ आ गया होगा vikas multicorp limited share में आपको क्या करना है, ठीक है। अगर समझ आ गया तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना फेसबुक में अगर आपको पार्टिसिपेशन करना हमारी क्लास में, ठीक है। और शेयर करने के बाद आ, वीडियो में कमेंट करके बता सकते हो कि आपको वीडियो कैसा लगा। अच्छा लगा होगा तो डेफिनेटली बताना, अगर बेकार लगा तब भी आप अपना विचार नीचे साझा कर सकते हो। चलिए बाय बाय।